Hello everyone, welcome to crazy GK trick. Friends, आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं। इस साल इंडिया G20 ग्रुप का प्रेसिडेंट है। इंडिया इस साल G20 ग्रुप की अध्यक्षता कर रहा है। इसको देखते हुए इंडिया में समय-समय पर इंपॉर्टेंट इवेंट्स को ऑर्गेनाइज कराया जाता है। क्योंकि G20 ग्रुप लगातार न्यूज़ में बना रहता है, इसलिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि हम G20 ग्रुप के बारे में और इंडिया की अध्यक्षता में जो भी इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव्स और मीटिंग्स कराई जा रही हैं उनके बारे में जानें, क्योंकि यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। इसी को देखते हुए फ्रेंड्स ये सेशन प्लान किया गया है। यहाँ पर सबसे पहले हम जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है उसको डिस्कस करेंगे और लास्ट में फिर हम एक mcq सेशन सॉल्व करेंगे ताकि हमको एक आइडिया लग जाए कि किस तरह के एग्जाम्स में हमको क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का सेशन। सबसे पहले हम G20 ग्रुप के बारे में बात कर लेते हैं। G20 जैसा कि नाम से ही जाहिर होता है 20 का समूह है, मगर यहाँ पर हमको एक इंपॉर्टेंट बात जो नोट करनी है वो ये है कि G20 ग्रुप 19 देशों से मिलकर और यूरोपियन यूनियन से मिलकर बनता है, यानी कि इसमें total 19 countries plus 1 European Union मिलकर G20 ग्रुप बनाता है। अगर हम बात करें कौन सी 19 कंट्रीज़ G20 ग्रुप में आती हैं तो Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, Republican of Korea, Russia, Saudi Arabia, South Africa, Turkey, United Kingdom और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, ये वो 19 कंट्रीज़ हैं जो G20 ग्रुप में आती हैं। G20 ग्रुप फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि वर्ल्ड की 85% जीडीपी को ये रिप्रेजेंट करता है। साथ ही वर्ल्ड में जो ट्रेड होता है उसका भी 75% G20 ग्रुप देशों के साथ होता है। इसी के साथ हम देखते हैं कि वर्ल्ड की दो तिहाई पॉपुलेशन भी G20 ग्रुप रिप्रेजेंट करता है। अगर हम बात करें कि आखिरकार G20 ग्रुप की स्थापना कैसे हुई, तो फ्रेंड्स 1999 में एशिया में वित्तीय संकट यानी कि फाइनेंशियल क्राइसिस देखी गई थी। उस समय वैश्विक आर्थिक और वित्तीय मुद्दों पर चर्चा करने के लिए एक फोरम बनाने की बात की गई और उसी के चलते हम देखते हैं कि यहाँ पर वित्तीय मंत्री और केंद्रीय बैंकों के गवर्नर का एक मंच तैयार हुआ जिसको हम G20 ग्रुप बोलते हैं और इसकी स्थापना 1999 में की गई। उसके बाद हम देखते हैं कि 2007 में एक बार फिर से वैश्विक आर्थिक और वित्तीय संकट देखा गया। उस समय की फाइनेंशियल क्राइसिस को देखते हुए जो हेड ऑफ स्टेट्स होते हैं उनके स्तर पर भी मीटिंग कराने का आयोजन किया गया और फिर हम देखते हैं कि पहली G20 summit Washington USA में ऑर्गेनाइज कराई जाती है। उसके बाद 2009 में G20 को अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक सहयोग के लिए एक प्रमुख मंच के रूप में डिक्लेयर कर दिया जाता है। तो फ्रेंड्स इसलिए G20 ग्रुप में जो भी निर्णय लिए जाते हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं इंटरनेशनल कोऑपरेशन के लिए और इंटरनेशनल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के लिए।
आइए अब समझते हैं कि g20 ग्रुप काम कैसे करता है। फ्रेंड्स, g20 ग्रुप का अध्यक्ष देश एक साल के लिए g20 का एजेंडा आगे बढ़ाता है। तो इस साल फ्रेंड्स g20 ग्रुप का अध्यक्ष इंडिया है, इसलिए इंडिया g20 ग्रुप के जो भी एजेंडा है उनको आगे बढ़ाएगा और साथ में यहाँ पर शिखर सम्मेलन यानी कि हेड ऑफ स्टेट्स की जो समिट होगी उसकी मेज़बानी भी करेगा, जिसका आयोजन न्यू दिल्ली में सितंबर में किया जाएगा। g20 ग्रुप का कोई परमानेंट सेक्रेटेरिएट नहीं है, मगर g20 ग्रुप के अंदर दो समान अंतर ट्रैक देखने को मिलते हैं। पहला है फाइनेंशियल ट्रैक और दूसरा है शेरपा ट्रैक। फाइनेंशियल ट्रैक में फाइनेंस मिनिस्टर और सेंट्रल बैंक के गवर्नर भाग लेते हैं और वो यहाँ पर अर्थव्यवस्था से रिलेटेड इंपॉर्टेंट डिसीजंस और पॉलिसी बनाते हैं। दूसरा ट्रैक है फ्रेंड्स शेरपा ट्रैक, जहाँ पर हर देश एक शेरपा को नॉमिनेट करता है। वो बेसिकली मेंबर कंट्रीज़ के हाई प्रोफाइल ऑफिसर्स होते हैं। इंडिया से इस साल अमिताभ कांत शेरपा नियुक्त किए गए हैं। फ्रेंड्स, ये जो शेरपा ग्रुप होता है इसके अंदर हम देखते हैं कि 13 वर्किंग ग्रुप हैं, दो इनिशिएटिव्स हैं, इसी के साथ यहाँ पर एंगेजमेंट ग्रुप भी इसके अंदर हमको देखने को मिलता है। शेरपा ग्रुप लगातार काम करता है और फाइनली शेरपा ट्रैक में जो भी चीज़ें डिसाइड होती हैं उनको लास्ट में हेड ऑफ स्टेट डिस्कस करते हैं, जिसके बाद यहाँ पर g20 ग्रुप का हमको फाइनल स्टेटमेंट और डिक्लेरेशन देखने को मिलता है, जो इस साल सितंबर में हमारे सामने आएगा। तो इस तरह से g20 ग्रुप काम करता है। आइए अब बात करते हैं कि इंडिया की अध्यक्षता में g20 ग्रुप किस तरह से अपना एजेंडा सेट करेगा और इंडिया g20 ग्रुप को किस तरह से आगे ले जा रहा है। इंडिया की अध्यक्षता में 200 से ज़्यादा मीटिंग्स ऑर्गेनाइज कराई जाएंगी 50 से ज़्यादा शहरों में, और यहाँ पर 32 डिफरेंट वर्क स्ट्रीम्स पर काम किया जाएगा। इंडिया की अध्यक्षता में इस साल की थीम है Vasudhaiva Kutumbakam, one earth one family one future, जिसका उल्लेख हमको मिलता है महा उपनिषद में। बेसिकली ये फिलॉसफी ये कहती है कि whole world is one family. India की अध्यक्षता में जो हमको लोगो देखने को मिलता है वो इंडिया के फ्लैग से इंस्पायर्ड है, जहाँ पर हमको सैफरन, ग्रीन, वाइट और ब्लू कलर देखने को मिलता है। यहाँ पर हमको इंडिया का नेशनल फ्लावर लोटस भी देखने को मिलता है, जो बेसिकली दर्शाता है ग्रोथ अमिस्ट चैलेंजेस, यानी कि चुनौतियों के बीच विकास। और यहाँ पर जो अर्थ है वो इंडिया की प्रो प्लैनेट अप्रोच को दर्शाता है, जहाँ पर इंडिया नेचर के साथ हारमोनी में यानी कि प्रकृति के साथ सामंजस्य में रहता है। फ्रेंड्स, इंडिया की जो थीम है वो भी यहाँ पर लाइफ यानी कि लाइफ स्टाइल फॉर एनवायरनमेंट को दर्शाती है, जहाँ पर इंडिया ने बार बार ये बात दोहराई है कि हमको इस तरह से हमारी लाइफ स्टाइल यानी कि जीवन को जीना है, जहाँ पर राष्ट्रीय विकास के साथ साथ जो एनवायरनमेंट है, पर्यावरण है, उसको कुछ नुकसान ना हो, बल्कि ऐसा विकास हो जिससे आने वाला फ्यूचर और क्लीन, ग्रीन और ब्लू हमको देखने को मिले। तो फ्रेंड्स, ये बातें इंडिया ने अपने लोगो और थीम के जरिए जाहिर की हैं। इंडिया 1 दिसंबर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक g20 का अध्यक्ष रहेगा। इंडिया से पहले इंडोनेशिया ने g20 की अध्यक्षता की थी। इंडिया के बाद फ्रेंड्स ब्राज़ील g20 की अध्यक्षता करेगा।
इंडिया की अध्यक्षता में हम देखते हैं कि स्टार्टअप ट्वेंटी एजेंडा ग्रुप की स्थापना हुई है। ये पहली बार है कि g20 में स्टार्टअप्स को लेकर बात की जाएगी। इसी के साथ इंडिया की g20 अध्यक्षता में आपदा जोखिम को घटाने के लिए एक नया कार्य ग्रुप स्थापित किया गया है, यानी कि यहाँ पर एक नया वर्किंग ग्रुप बनाया गया है डिजास्टर रिस्क रिडक्शन के लिए। इंडिया ने अपनी g20 अध्यक्षता में ये निर्णय लिया है कि वो Bangladesh, Egypt, Mauritius, Netherlands, Nigeria, Oman, Singapore, Spain और यूएई इन कंट्रीज़ को इनवाइट करेगा जब हेड ऑफ स्टेट्स की मीटिंग होगी। आइए अब जानते हैं कि भारत की अध्यक्षता में g20 की प्राथमिकताएं, प्रायोरिटीज़ क्या होने वाली हैं। फ्रेंड्स, पहली प्राथमिकता तो यही है कि ग्रीन डेवलपमेंट, क्लाइमेट फाइनेंस और लाइफ पर फोकस किया जाए। यहाँ पर यह word life basically life style for environment को दर्शाता है। इसी के साथ accelerated, inclusive and resilient growth की बात की गई है, यानी कि यहाँ पर समावेशी विकास की बात की गई है। साथ ही में फ्रेंड्स यहाँ पर एस डी जीज यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को और तेज़ी से आगे बढ़ाने की बात की गई है। यूनाइटेड नेशंस की तरफ से जो 2030 के एजेंडा में सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल दिए गए हैं उनको आगे बढ़ाने की बात यहाँ पर की जा रही है। फिर हम देखते हैं कि तकनीकी बदलाव और डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर को आगे बढ़ाने की बात की गई है। इसी के साथ यहाँ पर इक्कीसवीं सदी में बहुपक्षीय संस्थानों को आगे बढ़ाने की बात की गई है। और लास्ट में फ्रेंड्स हम देखते हैं कि महिलाओं के नेतृत्व में विकास की बात की गई है, यानी कि जो डेवलपमेंट है वो वुमेन लेड डेवलपमेंट होना चाहिए, इसकी बात इंडिया यहाँ पर करता है। तो फ्रेंड्स ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो इंडिया यहाँ पर g20 summit में हाईलाइट करता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है g20 ग्रुप की और इंडियन प्रेसिडेंसी की उसको डिस्कस कर लिया है। आइए अब हम एक एमसीक्यू सेशन सॉल्व कर लेते हैं, जिससे यहाँ पर हमको अंदाज़ा लग जाए कि किस तरह के क्वेश्चंस हमको एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। फ्रेंड्स आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। Crazy Gktrick के जो कोर्सेज हैं फ्रेंड्स आपको वो रूट ऐप पर अवेलेबल हैं, Crazy Gktrick ऐप पर भी अवेलेबल है। मगर फ्रेंड्स अब हमने Crazy Gktrick की वेबसाइट को भी लॉन्च किया है, जहां पर आप इन कोर्सेज को अब लैपटॉप पर, डेस्कटॉप या फिर अपने टैब पर भी देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स एक बार आप Crazy Gktrick की वेबसाइट को ज़रूर विजिट करें, वहाँ पर आपको Crazy Gktrick के सभी कोर्सेज अवेलेबल हो जाएंगे। इस वेबसाइट की लिंक फ्रेंड्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट में पिन की हुई है, जहां से आप इस वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स एक बार ज़रूर विजिट करें Crazy Gktrick की वेबसाइट को। चलिए आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत द्वारा आयोजित g20 summit की थीम क्या है? तो फ्रेंड्स भारत की अध्यक्षता में थीम है one earth one family one future, Vasudhaiva Kutumbakam, जिसको हमने महाउपनिषद से लिया है। अगला क्वेश्चन है, g20 ग्रुप की स्थापना कब हुई थी? फ्रेंड्स g20 ग्रुप की स्थापना 26 सितंबर 1999 को हुई थी। एशिया में वित्तीय संकट के बाद g20 ग्रुप की स्थापना हुई थी, इस बात को भी आपको याद रखना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा देश g20 का सदस्य नहीं है?
इंडोनेशिया, मैक्सिको और टर्की g20 के सदस्य देश हैं। सिंगापुर यहाँ पर g20 का सदस्य नहीं है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा g20 शिखर सम्मेलन का उद्देश्य नहीं है? प्रमोटिंग ग्लोबल इकोनॉमिक ग्रोथ यानी कि आर्थिक ग्रोथ को बढ़ावा देना, एनहेंसिंग फाइनेंशियल रेगुलेशन वित्तीय नियमों को संचालित करना, फिर है इम्प्रूविंग इंटरनेशनल ट्रेड रिलेशन यानी कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर व्यापार को सुधारना। फ्रेंड्स, ये तीनों g20 ग्रुप के उद्देश्य हैं, मगर प्रमोटिंग रिलीजियस हार्मनी यानी कि धार्मिक सौहार्द को बढ़ाना ये g20 का उद्देश्य नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, g20 में कितने देश सदस्य हैं? फ्रेंड्स, अधिकतर बच्चे इस क्वेश्चन को गलत कर देते हैं क्योंकि g20 से उनको लगता है कि 20 कंट्रीज़ का ग्रुप है, मगर यहाँ पर आपको याद रखना है कि g20 में 19 कंट्रीज़ हैं और एक यूरोपियन यूनियन है, इसलिए इसका आंसर है ए 19, क्योंकि g20 में 19 कंट्रीज़ हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, g20 summit सबसे पहले कहाँ हुई थी? सबसे पहले g20 summit 2008 में यूएसए में हुई थी। 2007 में जो वर्ल्ड रिसेशन देखा गया था और इकोनॉमिक स्लो डाउन देखा गया था, उसको देखते हुए यहाँ पर g20 summit की शुरुआत की गई थी, जिसमें हेड ऑफ स्टेट्स यानी कि देशों के प्रमुख भाग लेते हैं, जो इस साल इंडिया में न्यू दिल्ली के प्रगति मैदान में आयोजित की जाएगी सितंबर में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की अध्यक्षता में विज्ञान सचिवालय ट्वेंटी एस ट्वेंटी की बैठक कहाँ हुई? फ्रेंड्स, इस बैठक का आयोजन आई I S C Bengaluru में हुआ था। फिर अगला क्वेश्चन है, where was the meeting for the first infrastructure working group held? Friends, ये मीटिंग महाराष्ट्र के पुणे में आयोजित की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, इसको जरूर नोट करिएगा। यहाँ पर पूछा गया है कि वर्तमान में कौन से देश मिलकर g20 का ट्रोएका बनाते हैं। फ्रेंड्स, ट्रोएका बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है g20 का। इसके अंतर्गत तीन देश मिलकर ट्रोएका बनाते हैं। वर्तमान में जो g20 का अध्यक्ष होता है और इससे पहले वर्ष में जो अध्यक्ष रहा और आने वाले वर्ष में जो अध्यक्ष रहने वाला है, ये तीन कंट्रीज मिलकर ट्रोएका बनाते हैं। यानी कि वर्तमान में इंडोनेशिया, इंडिया और ब्राज़ील, ये तीनों मिलकर ट्रोएका बनाते हैं। हम सभी जानते हैं कि g20 का परमानेंट सेक्रेटेरिएट नहीं है, इसलिए ये तीनों कंट्रीज़ आपस में मिलकर काम करते हैं, जिससे g20 की कार्यवाही में निरंतरता बनी रहे और g20 के जो एजेंडा है वो आगे बढ़ते रहें। तो फ्रेंड्स, ट्रोएका ग्रुप में कौन-कौन है? इंडिया, इंडोनेशिया और ब्राज़ील। इस बात को आपको नोट करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से g20 के बारे में कौन सा कथन सही है? फ्रेंड्स, g20 का परमानेंट सेक्रेटेरिएट नहीं है, इसलिए बी गलत हो जाएगा। 2015 की जो g20 मीटिंग हुई थी वो चाइना में ऑर्गेनाइज नहीं कराई गई थी, इसलिए ये भी गलत हो जाएगा। g20 की अध्यक्षता हर साल चेंज होती है, इसलिए डी भी गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो गया? ए। g20 का जो ग्रुप होता है वो ट्रोएका ग्रुप के द्वारा सपोर्ट किया जाता है, यह हमने प्रीवियस क्वेश्चन में ही डिस्कस किया है। तो सही आंसर है यहाँ पर ए। अगला क्वेश्चन है, इंडिया की अध्यक्षता में G twenty L twenty summit कहाँ पर आयोजित की गई? यह समिट बिहार की राजधानी पटना में आयोजित की गई। बहुत इंपॉर्टेंट समिट है ये। एल ट्वेंटी यहाँ पर लेबर को रिप्रेजेंट करता है।
आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भारत की अध्यक्षता में वित्तीय समावेशन कार्य समूह के लिए वैश्विक भागीदारी की पहली बैठक कहाँ आयोजित की गई? Friends, global partnership for financial inclusion working group की मीटिंग जो है वो कोलकाता वेस्ट बंगाल में आयोजित की गई थी, इसको भी याद रखिएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन g20 का प्रमुख समन्वयक है, यानी कि चीफ कोऑर्डिनेटर है? तो इस वक्त हम देखते हैं हर्षवर्धन श्रृंगला g20 के चीफ कोऑर्डिनेटर हैं। इस क्वेश्चन को भी याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, भारत की अध्यक्षता में सौवीं g20 बैठक कहाँ आयोजित की गई? सौवीं g20 मीटिंग यूपी के वाराणसी में आयोजित की गई थी। ये मीटिंग एग्रीकल्चर चीफ साइंटिस्ट की थी जो कि वाराणसी में आयोजित की गई। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शहर में भारत ने विकास के पथ पर एकजुटता के प्रतीक के रूप में g20 पार्क विकसित करने का प्रस्ताव दिया है? तो भारत की राजधानी नई दिल्ली में g20 पार्क बनाया जाएगा। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमको ये बात भी नोट करना है कि न्यू दिल्ली में ही हेड ऑफ स्टेट्स की g20 summit होगी, जिसका आयोजन 9 से 10 सितंबर 2023 में किया जाएगा और ये समिट न्यू दिल्ली के प्रगति मैदान में आयोजित की जाएगी। यहाँ पर ये जो हेड ऑफ स्टेट्स की समिट होगी उसका 18वां संस्करण हमारे सामने आएगा, यानी eighteenth G twenty summit India में आयोजित की जा रही है। इस बात को भी आपको नोट करना है। फिर अगला क्वेश्चन है, what is the official language of the G twenty summit? English, French और स्पेनिश, ये तीनों ही g20 की ऑफिशियल लैंग्वेज है, यानी कि यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा D, all of the above. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, इसका आंसर आप सभी को पता होगा। निम्नलिखित में से किस देश ने 2022 g20 शिखर सम्मेलन की मेजबानी की थी? फ्रेंड्स, ये मेजबानी इंडोनेशिया ने की थी। बाली में समिट को ऑर्गेनाइज कराया गया था और वो सत्तरवां संस्करण था g20 summit का। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इन सभी पॉइंट्स को नोट करिएगा, कहीं से भी क्वेश्चन आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, भारत की अध्यक्षता में कहाँ पर पहली g20 एम्पावर मीटिंग आयोजित की गई? फ्रेंड्स, यहाँ पर एम्पावर मीटिंग वुमेन एम्पावरमेंट के लिए की जाती है। बेसिकली यहाँ पर एम्पावर का मतलब है women's empowerment, a win win for equity and economy. Friends, ये मीटिंग भारत में उत्तर प्रदेश के आगरा में आयोजित की गई थी। इस पॉइंट को आपको नोट करना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following organisation is not affiliated with the G twenty, यानी कि कौन सा संगठन यहाँ पर g20 से संबंधित नहीं है। Friends, I M F, International Monetary Fund, United Nations U N, World Trade Organization W T O, ये तीनों g20 से एफिलिएटेड है, मगर यहाँ पर International Bank for Reconstruction and Development G twenty से एफिलिएटेड नहीं है। आइए देखते हैं और कौन से अंतर्राष्ट्रीय संगठन g20 से एफिलिएटेड है। तो friends, U N, I M F, World Bank, W H O, W T O, I L O, F S B और ओ ई सी डी, ये वो अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं हैं जो g20 से एफिलिएटेड हैं। क्षेत्रीय स्तर पर हम देखते हैं कि एशियन बहुत इंपॉर्टेंट ग्रुप है जो कि g20 से एफिलिएटेड है।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं कि किस आईआईटी ने यूथ ट्वेंटी कंसल्टेशन की मेज़बानी करी भारत की g20 अध्यक्षता में। तो फ्रेंड्स, इसकी मेज़बानी आईआईटी कानपुर ने की थी, इस पॉइंट को नोट करना है। फिर अगला क्वेश्चन है, थिंक ट्वेंटी की मीटिंग कहाँ पर आयोजित कराई गई थी भारत की अध्यक्षता में? तो फ्रेंड्स, ये मीटिंग मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में आयोजित कराई गई थी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं कि किस सिटी ने G twenty foreign minister meeting की मेज़बानी करी। फ्रेंड्स, ये मीटिंग न्यू दिल्ली में आयोजित कराई गई थी। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन से देश में अगली g20 summit organise कराई जाएगी 2024 में? तो फ्रेंड्स, 2024 में ब्राज़ील में नेक्स्ट g20 summit होने वाली है। आइए देख लेते हैं कि रिसेंट ईयर्स में कहाँ कहाँ g20 summit को ऑर्गेनाइज कराया गया। 2020 में रियाद में, 2021 इटली, 2022 इंडोनेशिया, 2023 इंडिया, 24 में ब्राज़ील में होगी और 2025 में साउथ अफ्रीका में g20 summit का आयोजन किया जाएगा। इंडिया में एटीन्थ g20 summit है, ब्राज़ील में नाइनटीन्थ होगी और twentieth G twenty summit South Africa में होगी। इस तरह भी आपको याद रखना है, यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं कि g20 के शेरपा ट्रैक के अंतर्गत रोजगार कार्य समूह की पहली बैठक कहाँ आयोजित कराई गई? ये मीटिंग राजस्थान के जोधपुर में आयोजित कराई गई थी। फ्रेंड्स, बहुत सारी मीटिंग लगातार चलती रहती है। यहाँ पर जो पहली मीटिंग हुई है किसी भी वर्किंग ग्रुप या किसी भी इनिशिएटिव की, उसको ही हम देख रहे हैं। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा न्यूज़ में कि सेकंड और थर्ड मीटिंग्स भी होती है, मगर यहाँ पर प्रोबेबिलिटी फर्स्ट मीटिंग से आने की ज़्यादा है, इसलिए हमने फर्स्ट मीटिंग को ही डिस्कस किया है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कहाँ पर G twenty science twenty inception meeting कराई गई। फ्रेंड्स, इसका आयोजन पुदुचेरी में कराया गया, इस पॉइंट को आपको याद रखना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, कब और कहाँ पर C twenty inception meeting G twenty के अंतर्गत कराई गई? यह मीटिंग महाराष्ट्र के नागपुर में कराई गई मार्च 2023 में और इसकी चेयरमैन थी अमृत आनंदमयी देवी। इसको भी आपको याद रखना है, यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से बी ट्वेंटी की थीम क्या है? फ्रेंड्स, बी ट्वेंटी यानी कि बिजनेस ट्वेंटी की जो मीटिंग है वो गांधीनगर में सबसे पहले आयोजित की गई, इसको भी आपको याद रखना है। और इस बी ट्वेंटी की थीम है रेस। यहाँ पर रेस रिप्रेजेंट करता है आर से रिस्पॉन्सिबल, ए से एक्सेलरेटेड, आई से इनोवेटिव, एस से सस्टेनेबल और ई से इक्विटेबल बिजनेस को। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन जरूर किसी न किसी एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा। निम्नलिखित में से किसको भारत ने g20 के शेरपा के रूप में नियुक्त किया है? इंडिया की तरफ से हम देखते हैं कि अमिताभ कांत को g20 के शेरपा के रूप में नियुक्त किया गया है। आइए अब डिस्कस करते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन। फ्रेंड्स, वासुदेव कुटुम्बकम का उल्लेख किस उपनिषद में हमको देखने को मिलता है? फ्रेंड्स, इस बात को हमने इस लेक्चर में दो तीन बार डिस्कस कर लिया है, इसलिए इसका आंसर आपको मुझे कमेंट बॉक्स में देना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने g20 से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन और डिटेल्स है उनको डिस्कस कर लिया है। साथ ही हमने देखा कि किस तरह से इंडिया ने अपनी अध्यक्षता में कुछ नए इनिशिएटिव्स लिए हैं और इंडिया ने किस तरह से g20 के एजेंडे को सेट किया है।
आने वाले एग्जाम्स में आपको डेफिनेटली g20 से क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, इस लेक्चर को बहुत ध्यान से देखिएगा और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को याद करिएगा। अगर फ्रेंड्स आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो वो आपको हमारी crazy GkTrick ऐप पर अवेलेबल हो जाएगा, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर एंड करते हैं आज का सेशन। आई होप आपको ये सेशन इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, जब तक के लिए bye bye and take care.